असलामों अलेकम दोस्तों इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम हम ट्रोला नेक्स एक्स का वैरिफाइ गूगल अकाउंट बगाइर एडिबी ऑप्शन और बगाइर रूट की एक इस तरह से बाइपास कर सकते हैं यह देखें दिस डवाइस वाजरी सेट तो कंटीनिव साइन इंड गूगल अकाउंट यह प्रेविशली सिंक डाउन दिस डवाइस तो यह विदाउट गूगल अकाउंट के नेक्स नहीं जा रहा है इसका verify Google account बाइबास करने के लिए वापस welcome screen पे आए और ये welcome screen पे आपने vision setting को दबाना है और यहाँ पर volume down को दबाएं और यह volume zero पे कर दें अधर वाइज यह आपका सर खाएगा volume zero पे करने के बाद यह talk back option को दबाएं और यह talk back को on करें पोके दबाएं और यहाँ पर volume up और down दोनों कियों को दबाएं और यह always को uncheck करके पोके कर दें दोबारा से volume up और volume down दोनों कियों को दबाएं और screen पर swipe करें और यह text to speed setting को दबाएं और दोनों कियों को दबाएं और screen को swipe करें और यह setting home को दबाएं यहाँ पर scroll down करें और यह accessibility में जाएं और talk back को off कर दें वापस आएं यह देखें नेक्सेक 6 अंडरड वर्जन 7.0 अंडरड स्कोर्टी पैच लेवल है 5 नॉमबर 2016 इसको बिल्ड नॉमबर को दबाएं तो यह देखें इसकी developer option open नहीं हो रही back आएं और यह apps में जाएं यह drive को open करें और इसको disable कर दें दबारा से वापस आएं और यह three dots को click करें show system को दबाएं और google account manager को search करें गूगल account manager इसको open करें और यह modify system setting को off कर दें दबारा से वापस आएं about phone में जाएं legal information को दबाएं open source को दबाएं इसको allow करें और यहां पर किसी भी statement को दबाएं और किसी भी world को press किये रखें यह three dots को click करें और यह assist को दबाएं तो यह आपके handset पर तो यह आपके handset पर google search open हो जाएगा यहां google search में लिखें see और यह chrome को open करें accept and continue no thanks और यहां chrome में एक link type करें यह link type करें और यह go का बटन दबादें इसको cancel कर दें तो यह आपके handset पर gsm महरभा की site open हो जाएगी इसको scroll down करें और मोडरोला next x6 का verify google account को bypass करने के लिए यहां से required apps को download कर लें सबसे पहले एप एक्स launcher को download करें अलाओ करें और यह download के लिए ओके दबाएं तो यह downloading स्टार्ट हो गई उसके बाद ड्राइड इन्फो को download करें डाउनलोड के लिए ओके दबाएं इसके बाद FRP bypass को download करें ओके दबाएं अपने handset के version के मताबक google account manager को download करें यह 7.0 को download कर लिया हमने और यह google account manager 6.0 को download करें अंड्राइड टर्मिनल आमेलेटर को download करें और यहां से dirty cow को download करें और इसका वर्जन चेक करने के लिए ड्राइड इन्फो को install करें इसके लिए वापस जाएं और यह google search में d लिखें और यह download को open करें और यहां पर ड्राइड इन्फो को install करें इसको डिसलाइन करें ड्राइड इन्फो को install करने के बाद open करें okay करें allow करें ड्राइड इन्फो ओपन होने के बाद यह system के टाइब में जाएं और यहां पर यह देखें instruction state में देखें आपके dirty cow का वर्जन यहां पर show हो रहा होगा इसके मताब़ कि dirty cow को download करें वापस आएं और यह fax launcher को install करें fax launcher को install करने के बाद open करें तो यह आपके handset की home screen आ जाएगी google chrome को open करें और यह इस link पर दबारा जाएं scroll down करें और जो हमने dirty cow का वर्जन चेक किया है उसको download करें dirty cow को download करने के बाद वापस आएं और यह download में जाएं और यह तर्मिनल को install करें done करें और यह frp bypass को install करें done करें उसके बाद यह dirty cow को rename करें okay कर दें वापस आएं और यह simulator करें यहां पर टाइप करें cd space enter यहां पर टाइप करें c a t cat space slash sd card slash download slash dirty cow और इंटर दबायें यहां पर लिखने टाच फाइब और यहां पर लिखनेए टच फाइल, इंटर दबाएं, CHMOD, 777, स्पेस, स्टार, इंटर दबाएं, डिर्टी काउ को चेक करने के लिए के वर्ग कर रहा है या नहीं, टाइप करें, डॉट, स्लैश, डिर्टी काउ, इंटर करें, देखें, ये एक्जेक्ट लीवर कर रहा है, इसके बाएं यहां पर टाइप करें, डॉट, स्लैश, डिर्टी काउ, स्पेस, स्लैश, सिस्टम, फिर्टी, स्लैश, विर्टी, ए्लैश, वर्टी, स्लैश, गोगन, शैस, बोगल, लोगन, शैश, ऍर लोगन, देखेँ, भरटोव 2, द estado 2, गूगल लॉग इन सर्वेस, स्लैश आउट, स्लैश, आर्म, अगर आपकी डवाइस 64 बैट है, तो आपने आर्म 64 लिखना है, अगर 32 बैट है, तो सिम्पल आर्म लिखें, और स्लैश, गूगल, लॉग इन, सर्वेस, डाट, कोड़ेक्स, स्पेस, फाइल, एक मान लिखें, यह सारी की सारी कमान्स आपको वीडियो की डिस्क्रप्शन में भी मिल जाएगी, आप वहाँ से कॉपी कर सकते हैं, एक मान लिखें और इंटर दबाएं, जब यह डिर्टी का और रन हो जाया है, तो आपने यह प्लस के निशान को दबाना है, और निव विंडो को ओपन करना है, यहां पर टाइप करें, सीडी स्पेस, इंटर, यहां पर टाइप करें, सीएटी कैट स्पेस, स्लैश, एसडी कार्ड, स्लैश, डाउनलोड, स्लैश, गुगल अकाउंट मेंजर 6, जिस तरह हमने डाउनलोड किया है, वही सेम नाम है, यहां पर इंटर करें, गाम गैम 6.apk, स्पेस, गैम 6.apk, यह कमाद इंटर करें, और इंटर दबा दें, यहां पर टाइप करें टाच फाइल, और इंटर दबाएं, यहां पर टाइप करें, सीएच मोड, 777 स्पेस स्टार और इंटर दबाएं यहां पर टाइप करें . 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 slash . . . slash . . . . . . . Google Login Servers . . s . . गूगल लॉगिन सर्वास स्लैश गूगल लॉगिन सर्वास डाट अपी के सपेज गैम 6 डाट अपी के और इंटर दबाएं यह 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 गैम 6 डाट अपी के रन हो जाए तो आपने वापस आ जाना है और डॉवलोड में जाएं यहां पर अपने हैंडश के वर्जन के मताबएं गूगल अकाउंट मेंगर िॉप हैंपी एं आपस डन करें और वापस आएं सेटिंग में जाएं एपस में जाएं यह गूगल अकाउंट मेंजर को ओपन करें और यह डिसेबल को दबाएं डिसेबल अब को दबाएं ओके करें अनिस्टाल अनसक्सेसफुल ओके दबाएं और यह आपके गूगल अकाउंट मेंजर काईकन चेंज हो जाएगा यह एस्टी काड की अप्शन आगी उपर इसके बाद दबारा से वापस आएं डाउनलोड जबें और गूगल अकाउंट मेंजर 7 को दबारा से इंस्टाल करें आपस में जाएं यह कॉम डाट गूगल डाट अंडर डाट जी एस एफ लॉगिन को उपन करें और यह गूगल अकाउंट मेंजर 7 आपका आ गया इसको अनिस्टाल करें और यह देखें अनिस्टाल फिनिश्ट और आपका गूगल अकाउंट मेंजर कामयाभी के साथ अनिस्टाल हो चुका है अभी आपके एंट सेट में गूगल अकाउंट मेंजर 7 नहीं है यह देखें अभी वापस डाund लार्ड में जाएं और यह गुगल अकाउंट मेंजर 6 को इनिस्टाल करें डन करें और वापस सेटिंग में जाएं अपस में जाएं गूगल अकाउंट मेंजर को अपन करें और ये देखें Google Account Manager विजन 6.0.1 कामयावी के साथ इंस्टाल हो चुका है और आपका Google Account Manager 7 कामयावी के साथ डाउन ग्रेड हो चुका है अभी वापस आएं वेरिफाइड Google Account को बाइपास करने के लिए FRP बाइपास आप को ओपन करें और यहां पर यह थ्री डाउट को क्लिक करें ब्राउजर साइन इन में जाएं और यहां पर आप अपने किसी भी जीमेल अकाउंट के जरीए साइन इन हो सकते हैं अपना जीमेल अकाउंट लगाएं अपना अकाउंट लगाने के बाद नेक्स्ट बाएं अपना पासफर लगाएं पासवर लगाने के पाद नेक्स्ट करें जब साइनी नहींड रउना के बाद आपकी अप्लिकेशन एरर दे तो इसको कलोज एप को दबा दें और सेटिंग में जाएं अकाउंट चेक करने के लिए यह अकाउंट में जाएं और ये देखें Google Account काम याभी के साथ आड़ हो चुका है जब आपका Google Account काम याभी के साथ आड़ हो जाए तो आप अपने Google Account Manager को अपडेट कर दें उसके लिए वापस Downloads में आएं और ये Google Account Manager 7 को इंस्टाल करें और ये Done को दबा दें वापस सेटिंग में जाकर आप Google Account Manager का वर्जन चेक कर सकते हैं ये एपस में जाएं और ये Google Account Manager को क्लिक करें और ये देखें आपके Google Account Manager का वर्जन अपडेट हो चुका है Google Account Manager वर्जन 7.0 काम याभी के साथ आपग्रेड हो चुका है इसके बाद वापस आएं और अपने हैंडसेट को आप अभी रिस्टार कर सकते हैं इसके लिए पावर आफ करें जब आपका हैंडसेट पावर ओफ हो जाये तो इसको पावर आउन करें ए-ट स्टार्ट को दबाएं अच्वर्ट सिंप को इसकीप करें सेट अब एजन य्यूव और ये देखें दोस्तों हमारा Google Account काम याभी के साथ आड़ हो चुका है अभी आप Next करें और अपना Startup Wizard कम्पलीट करें और ये देखें Motorola Nexus 6 का verify Google Account काम याभी के साथ बाइपास हो चुका है इसमें Account आड़ हो चुका है Account को Remove करने के लिए और अपने हैंसर को Completely Hard Reset करने के लिए सेटिंग में जाए और ये बैक अप रिसेट की आप्शन में जाए फ्रक्टी डाटा रिसेट को दबाए रिसेट फोन को दबाए और इस आवरिधिंग को दबाए सब्सक्राइब करने के बाद आपको वाइफाय नेटवर्क के साथ किनेक्ट करने की ज़रूरत नहीं जैस्ट आप इसको स्किप कर सकते हैं ये देखें दोस्तो मोट्रोला नेक्सिस 6 का वैरिफाई गूगल अकाउंट कामयाभी के साथ बाइपास हो चुका है और इसका अकाउंट रमोव हो चुका है अभी आप इसको इसको इस्तमाल कर सकते हैं मोडल को वैरिफाई करने के लिए सैटिंग में जाएं अब आउट फून में जाएं मोडल नेक्सिक्स अंडर्ड वाजन 7.1 स्कूर्टी पैच लेवल है 5 नॉम्बर 2016 बिल नंबर आप चेक कर सकते हैं उमीद है दोस्तों आपको इस वीडियो से नेक्सिक्स और दूसरे तमाम मोडल जो नेकड 7.0 पे हैं या 7.1 या 7.1.1 पे हैं उनका वेरिफाई गुगल अकाउंट बाइक पास करने में बहुत हैलम मिलेगी मजीद वीडियो देखने के लिए हमें सब्सक्राइब कीजिए नेक्स वीडियो के साथ दबारा आदर होंगे तब तक के लिए अला हाफिज दोस्तों